कक्षा दसवीं के सभी विद्यार्थियों, आज मैं आपको गणित के लिए, जी हाँ, जो तेरह फरवरी के दिन आपका एग्जाम है mp board में, उसके लिए एक प्रैक्टिस पेपर लेकर आए हैं सेट ए। केवल और केवल छः वीडियो आपको देखने हैं, set A, B, C, D, E और एफ, पूरा सॉल्यूशन के साथ में प्रोवाइड कराऊंगा। अब की बार नब्बे पार। आप तो बिल्कुल संकोच मत करिए, जिस तरह मैंने हिंदी और संस्कृत में आपकी पूरी मदद की, गणित में भी मैं पूरी मदद करूंगा और पूरा निचोड़ लेकर आऊंगा। चलिए तो शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न है छियानवे और चार सौ चार का एचसीएफ क्या होगा। तो देखो छियानवे और चार सौ चार का जो एचसीएफ बहुत ही सिंपल है। जैसा आप जानोगे ना, तो छियानवे के जब गुणनखंड निकालोगे और चार सौ चार के गुणनखंड निकालोगे ना, तो दोनों में से जो कॉमन आएगा वो दो की घात दो आएगा, यानी कि चार निकल कर आएगा। यदि हम इसके शून्यकों की बात करें तो यहाँ पर सा ऑप्शन राइट रहेगा। यदि द्विघात समीकरण A X square plus B X plus C के शून्यक अल्फा और बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा का मान होगा। देखो अल्फा प्लस बीटा का मान होता है माइनस का बी बटा ए, यानी इसको कहते हैं शून्यकों का योगफल, और इसे कहते हैं शून्यकों का गुणनफल सी बटा ए। ठीक है, एक्स अक्ष से बिंदु पी दो कोमा तीन की दूरी है, यानी कि पहला जो मान है वो एक्स का है, दूसरा जो मान है वो वाई का है, तो यहाँ पर तीन इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, यदि वाई अक्ष से बोलता तो किसका मान लिखते अपन, एक्स का मान देते। क्वेश्चन नंबर पांच क्या कह रहा है आपका, एक पेड़ की जो छाया है बीस करनी तीन मीटर है। कितनी है, बीस करनी तीन मीटर है। यदि पेड़ की ऊंचाई बीस मीटर है तो सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा। देखो बीस करनी तीन बटा ऊंचाई तीन, तो ये आ जाएगा आपका लंब बटा आधार, तो यानी बीस बटा बीस करनी तीन, आंसर आएगा आपका एक बटा करनी तीन। और एक बटा करनी जो तीन होता है वो मान रहता है टेन तीस डिग्री का। ये सभी आपका सॉल्यूशन जो है ना, मैंने पहले से ही वीडियो डाल रखे हैं चैनल पर, जाकर सॉल्यूशन वाले जो लॉन्ग वीडियो है उनको जरूर देखिएगा। हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं मैं, उन्हीं में से आपका सब कुछ फंसेगा लॉन्ग वीडियो। ठीक है, आप तो ध्यान से देखना है ना भैया, समझ।
इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे चूज ऑफ द करेक्ट करेंगे तो इनका भी जो एचसीएफ है वो पहले का फोर रहेगा, सेम है। यहां से देखिएगा इसका ऑप्शन आपका माइनस का बी बटा ए है, बढ़िया से कंप्लीट करो। ठीक है, इसके बिंदु यहाँ पर distance of the point P, तो एक्स अक्ष इज बताना है आपको, तो यहाँ पर एक्स अक्ष है ना, अर्थात वाई का मान अपने को बताना है, तो यहाँ पर तीन राइट रहेगा। यहाँ से अभी मैंने जो बताया है थर्टी डिग्री, और आगे बात करें तो ये यहाँ से आपका डी नंबर राइट रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और अगला देखते हैं ना, एक ऐसा समीकरण अब है रिक्त स्थान, ठीक है, एक ऐसा समीकरण आपको बताना है जिसका आलेख एक सरल रेखा हो। एक ऐसा समीकरण जिसका आलेख एक सरल रेखा हो उसे अपन कहते हैं रेखिक समीकरण। क्या कहते हैं? रेखिक समीकरण। ठीक है, समीकरण three x square minus two x plus one by three equal zero का विविक्त कर क्या होगा? देखिए विविक्त कर ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है b square minus four a c. यहां से देख सकते हैं अपन b square minus four a c, ठीक है, तो बी स्क्वायर नहीं, यहाँ पर बी का जो मान है वो है माइनस का दो की घात दो, माइनस फोर इंटू ए का मान जो है वो है तीन, इंटू सी का मान जो है वो है एक बटा तीन। एक बटा तीन से तीन कैंसिल हो गया यहाँ पर देखिए, और दो दूने चार, और ये चार माइनस चार आ जाएगा। आंसर जो निकल कर आ जाएगा वो आ जाएगा शून्य। तो विविक्त कर कितना निकला यहाँ पर? शून्य निकला। समांतर श्रेणी है, तीन बटा दो है, एक बटा दो है, माइनस का वन बाई टू है, माइनस का थ्री बाई टू है। इसमें सार्वंतर ज्ञात करना है, तो सार्वंतर ज्ञात करने का बेस्ट फॉर्मूला है, पता है आपको, ठीक है। यहाँ पर अपन सार्वंतर ज्ञात करते हैं, यहाँ पर डी इक्वल होता है A two minus A one. अब ए टू कौन है? एक बटा दो है, माइनस तीन बटा दो है। जैसे आप इसको आगे सोल्व करोगे तो ये तो दो आ जाएगा और एक माइनस तीन आ जाएगा, तो आंसर कितना आया? माइनस का दो बटा दो, और आंसर आ गया माइनस का एक। तो यहाँ पर सार्वंतर कितना निकला है? माइनस का एक निकलेगा। हो गया। सर्वांगसम जो त्रिभुज होते हैं वो सर्वांगसम त्रिभुज जो होते हैं वो होते हैं समरूप। कैसे होते हैं भैया? समरूप। किसी बिंदु की वाई अक्ष से दूरी, देखिए वाई अक्ष से अर्थात एक्स निर्देशांक, और एक्स निर्देशांक को हम कहते हैं भुज। क्या कहते हैं? वाई अक्ष से दूरी जो होती है भुज कहलाती है, भुज बोल दो, या फिर अपन बोल सकते हैं एक्स निर्देशांक, दोनों में से एक जो जमे वो लिख देना है ना, या तो ये भुज लिख देना है या फिर एक्स निर्देशांक लिख देना है, या कर लिख देना है। स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या स्पर्श रेखा पर क्या होती है? लंब होती है। हो गया। अब है आपका क्वेश्चन नंबर ये टू।
यहाँ से आप ध्यान से देख लीजिएगा, बढ़िया से कंप्लीट करना है, ठीक है। यहाँ से देखिए मैं पहले भर देता हूँ इसका, है ना। चलिए तो यहाँ से आप इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे बढ़िया से भर लेंगे, ठीक है, कंप्लीट कर लेना है आपको। यहाँ से देख लीजिए, कर लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया। अब है आपकी सही जोड़ी, है ना। समरूप चतुर्भुज हो गया वर्ग, मूल बिंदु से एक्स कोमा वाई के बीच की जो दूरी है वो आपकी बन जाएगी ये यहाँ पर करनी में x square plus y square, ठीक है भैया, क्योंकि यहाँ पर एक्स वन और वाई वन ये जो फॉर्मूला होता है ना, दूरी सूत्र का फॉर्मूला इस तरह का होता है, X two minus X one की power two plus Y one minus sorry Y two minus Y one की पावर टू, इस तरह का रहेगा। अब यहाँ पर जो इनका मान है वो मान अपन एक का जीरो रख देंगे, है ना। क्या रख देंगे, कोई भी एक चीज का मान, एक्स वन का मान जीरो रख दिया, यहाँ पर वाई वन का मान जीरो रख दिया, तो ये आपका एक्स टू जो हो जाएगा एक्स के बराबर हो जाएगा, यानी एक्स स्क्वायर आ गया, और वाई टू वाई के बराबर हो जाएगा, इसलिए ये आंसर निकल कर आएगा, ठीक है, क्योंकि जीरो रख दिया एक मान अपन ने, है ना, कोई सा भी वन वन को बना लो या टू टू को बना लो, बात वही है, और बाकी एक एक्स हो जाएगा यहाँ पर। साइन जीरो डिग्री, देखिए साइन जीरो डिग्री का जो मान होता है वो जीरो ही होता है, ये हो गया आपका तीसरा। One plus cot square theta, इसका जाएगा ये सर्वसमी का है कोसेक स्क्वायर थीटा। टेन पैतालीस, टेन पैतालीस का मान होता है वन, ठीक है। इसके बाद है शंकु का आयतन, शंकु का आयतन है आपका एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ये आपका छठा हो जाएगा, ठीक है भैया। यहाँ से आप देख सकते हैं, बढ़िया से आपको कंप्लीट करना है, जो चीजें मैं बता रहा हूँ वही परीक्षा हॉल में आपको देखने को मिलेगी भी सही, ऐसा नहीं है ना। यहाँ से देखिएगा, पहले का तो आपका स्क्वायर आ जाएगा ये वर्ग, दूसरे का आपका ये यहाँ पर, तीसरा साइन जीरो डिग्री का जीरो आ गया था, one plus cot square theta का आ जाएगा आपका कोसेक स्क्वायर थीटा, ये आपका फोर्थ नंबर वाला। टेन पैंतालीस का मान, मान होता है, टेन फोर्टी फाइव का मान होता है वन, और ये आपका सिक्स आ जाएगा। आप तो बढ़िया से कंप्लीट करो, मैंने कहा ना जो बच्चा मेहनत करेगा, अच्छे से अंक प्राप्त करना चाहता है, तो मैं जितनी चीजें बता रहा हूं ना उनको आप तो अच्छे से कंप्लीट कर लो। दृष्टि रेखा की परिभाषा लिखिए, देखिए ठीक है, वस्तु और हमारी आंख को मिलाने वाली रेखा, क्या लिखेंगे अपन, वस्तु और हमारी आंख को मिलाने वाली रेखा ये कहलाती है आपकी दृष्टि रेखा कहलाती है। ठीक है भैया, चलिए वृत्त के चाप की लंबाई का फॉर्मूला आपको बताना है। तो वो होता है वृत्त की चाप, चाप की लंबाई का फॉर्मूला होता है टू पाई आर थीटा बटा तीन सौ साठ। अर्धगोले के आयतन का फॉर्मूला होता है दो बटा तीन पाई आर क्यूब। माध्यिका का फॉर्मूला एम इक्वल हो जाएगा एल निम्नतम सीमा, ठीक है, वर्ग अंतराल की, N by two, N by two minus संचय बारंबारता बटा बारंबारता और इंटू एच। ये हो गया आपका माध्यिका का फॉर्मूला। निश्चित घटना की जो प्रायिकता होती है वो सदैव एक होती है। कितनी होती है भैया? एक। ये आपका ध्यान से करना है, ठीक है, बढ़िया से कंप्लीट करो। ये हमारे इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों का मैंने भर दिया है पहले से, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, परेशानी ना आए, क्योंकि ये जो चैनल है आपका है, मेरा नहीं है, ये आपका है। आप जितने मेहनत करोगे, जितने आगे बढ़ोगे, बस यही हमारा उद्देश्य है। चैनल आगे बढ़े या ना बढ़े, आप आपकी जिंदगी में आगे बढ़ो। और आप चाहते हैं कि आपके साथ चैनल भी आगे बढ़े तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना है ना, ताकि उन्हें भी इस चीज का फायदा मिले, है ना भैया। आपको अच्छी मेहनत करना है, बस हमारा उद्देश्य यही है कि आप अच्छे अंक प्राप्त कर लो, इसी में हमारा जीवन सार्थक हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं सत्य सत्य। प्रत्येक पूर्णांक जो होती है क्या प्राकृत संख्या होती है? तो इसका मतलब क्या है, पहले तो मतलब समझिए। पूर्णांक कहां से शुरू होता है? जिनमें प्लस की और माइनस की दोनों संख्याएं ऐड हो, यानी माइनस का दो भी पूर्णांक में आ जाएगा और प्लस का दो भी आ जाएगा। अब प्राकृत क्या है? जिसमें केवल प्लस ही प्लस हो। अब बताओ आप मेरे को कि दो मैंने बोला तो ये तो पूर्णांक भी है और प्राकृत भी है, लेकिन मैंने बोल दिया माइनस का तीन, अब ये प्राकृत नहीं है। तो ये बोल रहा है प्रत्येक पूर्णांक क्या प्राकृत संख्या होती है, तो ये बात क्या हो गई आ सत्य। X square minus four x है प्लस फोर इक्वल जीरो के मूल बराबर है, बिल्कुल सत्य बात है, क्योंकि यदि हम इसका सॉल्यूशन करेंगे और सोल्व करेंगे तो b square minus four A C का फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है, जीरो आएगा उत्तर तो आपका मूल बराबर होगा। तो यहाँ पर देखिए जीरो उत्तर लाने के लिए क्या माइनस का चार की घात दो हो जाएगा, माइनस चार इंटू ए का मान है एक इंटू सी का मान है चार, चार चौको सोलह माइनस सोलह, क्योंकि ये घात दो से प्लस का हो गया है तो आ गया जीरो नहीं आया, आ गया तो मतलब भैया ये बराबर है। ये समांतर श्रेणी है या नहीं है, तो समांतर श्रेणी का चेक करने का फॉर्मूला होता है अपना ए टू माइनस ए वन, ये डी के बराबर। ए टू का मान बताओ, दो माइनस एक, एक आया। अब अगली बार अपन यहाँ से जब दो था तो दो के बाद तीन आना था, तीन के बाद चार आना था, तो सार्व अंतर हर एक में एक एक नहीं है, ठीक है, एक बार बढ़ गया, एक बार घट गया, फिर बढ़ गया, ठीक है, गलत है, ठीक है, तो ये आपकी असत्य रहेगी। समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो इंटू आधार इंटू शीर्ष लंबा, तो ये बिल्कुल आपका सत्य रहेगा। वृत्त के दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा छेदक रेखा कहलाती है। दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगी तो बिल्कुल सत्य बात है, छेदक रेखा ही कहलाएगी, क्योंकि भैया ये आपका एक वृत्त है और वृत्त पे कोई भी दो बिंदु है, तो ये जैसे ही मैंने यहाँ पर किया तो एक बिंदु पर टकरा गया दूसरा, तो इसको हम छेदक रेखा ही कहते हैं। तो ये बात है आपकी सत्य, ठीक है। किसी घटना की प्रायिकता एक से भी अधिक हो सकती नहीं, क्योंकि भले ही वो निश्चित घटना हो पीई, भले वो अनिश्चित घटना हो पीई नॉट, सबका मान कितना होता है, एक होता है। तो ये बात आपकी असत्य रहेगी, क्योंकि ये बोल रहा है एक से अधिक भी हो सकता है। बढ़िया से यहां से देख सकते हैं आप, स्क्रीनशॉट लो, बढ़िया से आप कंप्लीट करो ना, कोई दिक्कत थोड़ी है। ये यहाँ पर आपका पहला फॉल्स था, दूसरा जो है अपन ने ट्रू बताया है, तीसरा जो है आपका फॉल्स था, चौथा आपका ट्रू, पांचवा भी आपका ट्रू ट्रू ट्रू, ठीक है, और छठा जो है आपका बिल्कुल फॉल्स आप बताया था, ठीक है। अब यहां से जो सवाल है इसको ध्यान से देख लीजिए आप, ये सवाल आपके हंड्रेड परसेंट श्योर परीक्षा में आने वाले हैं, ठीक है। तो आप अच्छे से मेहनत करिएगा हिंदी मीडियम के प्लस इंग्लिश मीडियम के। अच्छा सॉल्यूशन क्या है, अगले वीडियो से अपन है ना सबको स्टार्ट बाय स्टार्ट, एक ही वीडियो में मैं, अ, छह से लगा के तेईस तक का तो कवर नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि घंटे से वीडियो बने, घंटा दो घंटा के हिंदी का है नहीं क्या, जल्दी जल्दी बढ़ा दो, ठीक है। तो मैथ्स का है, समय लगेगा, तो क्या करेंगे अपन प्ले लिस्ट बना देंगे, है ना। अब प्ले लिस्ट को आप फॉलो करते रहिएगा, जैसे छह से लगा के पंद्रह तक बता दिया एक वीडियो में, फिर सोलह से लगा के बाईस तक बता बीस तक बता दिया, इस तरह से अपन छोटे छोटे टुकड़ों में इन सवालों को करा देंगे। कर लेना है, अच्छे से करना है, जो मैं बताऊं आप तो मेरे पे विश्वास रखो, पहले आप मैं बता रहा हूं जो कर लो, ठीक है, बस उसके अलावा अतिरिक्त पढ़ते रहो, पर जो बताऊं उसको भी आप जरूर ध्यान से पढ़ो, क्योंकि ऐसे प्रश्न बताऊंगा जो हंड्रेड परसेंट श्योर आएंगे ही आएंगे। एचसीएफ ज्ञात करना है आपको, तीन सौ छह और छह सौ सत्तावन का नौ दिया गया है और एलसीएम इनका ज्ञात करना है। सिद्ध कीजिए छह और बीस के अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा एचसीएफ और एलसीएम द्विघात व्यंजक है, ठीक है। किसी बहुपद इसमें आपको शून्यकों की संख्या ज्ञात करनी है, देख लीजिए यहां से आपका।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन के बाद में आप बात करेंगे तो द्विघात व्यंजक ज्ञात करना है आपको टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन का। ये सारी चीजें कहाँ मिलेगी, मैंने बार बार बता रहा हूँ, प्लेलिस्ट में आप जाकर झांकोगे ना तो बिल्कुल खकोल देना है ना एक एक चीजों को। दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण जो है अट्ठारह डिग्री है और छोटे बड़ा कोण छोटे डिग्री से अट्ठारह डिग्री अधिक है, उन्हें ज्ञात करना है। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ध्यान से देखिएगा। एक सवाल आपका के का मान वाला हंड्रेड परसेंट पूछता है, तो ये एक सवाल ले लीजिए इस तरह का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह है जो है वो आपका, ठीक है, क्वेश्चन नंबर जो बारह है वो आपका यहाँ पर एपी वाला सवाल है। चलिए इसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं और अगला देखते हैं, यहां से देखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ये आपका तेरह है, इसके बाद में हो गया क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसके बाद में यहां से क्वेश्चन नंबर ये आपका फोर्टीन है। चलिए इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और अगला जो है वो है आपका क्वेश्चन नंबर चौदह बिंदु संरेखी, ये आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर पंद्रह के बाद में अपन बात करेंगे आगे तो क्वेश्चन नंबर सोलह जो है ये देखिए, आप तो ध्यान से देखिए, ये सारे सवाल कहाँ मिलेंगे, बार बार बता रहा हूँ, प्ले लिस्ट में भी आपको सॉल्यूशन दे दूंगा, एक वीडियो में कवर कर पाना संभव नहीं है, अगले वीडियो में है ना, छोटे छोटे वीडियो में अपन इनको सवालों को करेंगे, पूरा सॉल्यूशन दूंगा। चार सेट है, एक सेट नहीं है, A B C D E F, छह है, सॉरी चार नहीं छह है, छह पेपरों का आपको पूरा सॉल्यूशन दूंगा, घबराना नहीं है। ये आपका क्वेश्चन नंबर सोलह का अथवा यहां से क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लीजिएगा, इसमें पी ई की प्रायिकता जीरो दशमलव जीरो छह है, ई नहीं की प्रायिकता ज्ञात करनी, ये क्वेश्चन नंबर आपका अट्ठारह है, इसका अथवा ये।